Hajj में क्या है? देखिए, Hajj के जो सवालात आएंगे वो घुमा फिरा के आएंगे, तो हम पहले Hajj का पूरा मेथड समझेंगे एंड then उसके सवालात देखेंगे कि इसके सवालात किस तरीके से आ सकते हैं। अगर मैं Hajj की बात करूं तो Hajj is the fifth pillar of Islam and it is the annual congregational worship. हम इसके अंदर जमा होकर, कॉन्ग्रीगेशनल का मतलब है सारे मुसलमान मिलकर इसकी वॉर्शिपिंग कर रहे हैं और एनुअली हो रही है, साल में एक दफा हो रही है। एंड ये ट्वेल्थ मंथ ऑफ जिल Hajj के अंदर क्या होता है कि हम लोग Hajj प्रैक्टिस करते हैं। ये आपके पास ऑब्लिगेटरी कब हुआ, ये फर्ज कब हुआ, ये नाइन्थ एच के अंदर फर्ज हुआ। एंड then profit ने आपको ये बात पता है कि फेयरवेल पिलग्रिमेज और करा था। ऑब्लिगेटरी ये फर्ज किस किस के ऊपर है? तो सबसे पहले हमारे पास ये है कि एडल्ट्स के ऊपर ये फर्ज है। जैसे कि एक बंदा बड़ी उम्र का हो जाएगा तो वो क्या करेगा, Hajj करेगा। आप लोगों ने ये चीज नोट करी होगी कि उम्रे पे बच्चे भी साथ जा रहे होते हैं, लेकिन जब हम आ, Hajj के लिए अगर कोई जा रहा है तो वो अपने बच्चों को छोड़ के जाते हैं। Then महरम, महरम होना जरूरी है खासतौर पे वुमेन के लिए। अब वुमेन का महरम कौन हो सकता है? अगर एक लड़की है, समझें ये एम वाई एम भाई जो है वो क्या है, लड़की है। एम वाई एम भाई की शादी हुई हुई थी तो उनके शौहर उनके महरम में आ गए, उनके अब्बू उनके महरम में आ गए, चाहे शादी हुई हुई हो या नहीं हुई हुई, उनके अब्बू महरम में आ गए, उनके भाई महरम में आ गए, उनके ये सब महरम जो है वो जा सकते हैं। महरम होना जरूरी है वुमेन के साथ। फिर आप ये बताएंगे कि जो बंदा Hajj करने जा रहा है उसकी हेल्थ इतनी अच्छी हो कि वो तवाफ के साथ तवाफ कर सके, जो रुकन है, जो आपके रिचुअल्स हैं वो इजीली वो कर सके। एंड then financial capability हो, मतलब ये कि वो अपने ऊपर बर्डन करके नहीं जा रहा हो, कोई चीज बेच के जा रहा हो या कोई चीज ऐसे करके जा रहा हो। अगर अल्लाह ने हमें Hajj पे बुलाना होगा तो अल्लाह Hajj का हिसाब खुद ही हमारे पैसे बना देंगे। इसका मतलब ये नहीं कि अगर पैसे पड़े हुए मैं बोलूं यार और पैसे आएंगे तो Hajj करूंगा, नहीं, मतलब अगर पड़े हुए हैं, अगर मुझे फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है कि यार मैं Hajj कर सकता हूँ तो मुझे करना चाहिए। मेच्योर इंसान होना चाहिए, तो हमारे ऊपर ये फर्ज है। क्या फरमाया जाता है, pilgrimage to the house of Allah is a duty for those who can afford the journey. जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए ये क्या है, ये आपके पास ये ऑब्लिगेटरी है, ये फर्ज है। तो Hajj आपने क्या बताया, Hajj आपने ये बात बताई कि Hajj हमारे पास फिफ्थ पिलर ऑफ इस्लाम है, हर बंदे के ऊपर ऑब्लिगेटरी है। नाइन्थ उसके अंदर एज के अंदर ये कंपलसरी हुआ, ट्वेल्थ मंथ ऑफ जिल Hajj के अंदर हम लोग ये प्रैक्टिस करते हैं, देन ये सबके ऊपर ऑब्लिगेटरी है। अब आपने ऑब्लिगेटरी के बाद अब मेथड को गौर से समझना है। देखिए Hajj का जो मेथड है उसके अंदर जो सबसे पहली जो चीज है वो है इहराम और वो है इंटेंशन।
एहराम आप ये बताएंगे कि हमारे ऊपर ये फर्ज है, ये पहनना जरूरी है। वुमेन हजरात जो है वो एक सिंपल वाइट क्लोथ पहनती हैं जिससे पूरी उनकी बॉडी कवर हो रही होती है सिवाय फेस एंड सिवाय हाथ। हाथों के अलावा उनके पाँव वाँव सब कवर हुए हुए होंगे, उनकी बॉडी पूरी कवर हुई है और उन्होंने सिंपल वाइट क्लोथ पहना हुआ है। और मर्द हजरात के लिए दो पीस ऑफ क्लोथ होते हैं। दो पीस ऑफ क्लोथ में ये होता है, एक लोअर बॉडी कवर की जा रही है और एक अपर बॉडी कवर की जा रही है। अब लोअर बॉडी मतलब ये काफी ज्यादा क्या होता है, मुश्किल होता है मर्द हजरात के लिए कि वो कभी भी एहराम खुल सकता है, तो उसके लिए बेल्ट आता है कि बेल्ट बांध लिया जाता है, जिससे क्या होता है बेटा, एहराम के अंदर वो लोग सुकून से वो एहराम वाली चीजें, अ, एहराम पहनकर घूम सकते हैं। तो हमारे पास ये कहानी है कि एहराम जो है वो ऑब्लिगेटरी है, वुमेन के ऊपर सिंपल व्हाइट क्लोथ है, होल बॉडी कवर करनी है, फेस और हैंड्स क्या हो रहे हैं सिर्फ शो है। मर्द हजरात के ऊपर दो पीसेस ऑफ क्लोथ्स हैं जिसके अंदर वो अपर बॉडी और लोअर बॉडी कवर कर रहा है, और ये आपने मीकात से पहले एहराम पहनना होता है। अगर आपने मीकात से पहले एहराम नहीं पहना तो आपने एक टैक्स पे करना पड़ेगा, दम। अच्छा, अब मीकात के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, वो, अ, एहराम के अंदर क्या-क्या चीजें हैं तो आपने समझनी है। एहराम जो है आप ये बताएंगे कि उसके अंदर जो नहाना धोना जो ये सारी चीजें हैं वो मैं नहाना धोने के बाद एहराम पहनूंगा। नहाने धोने के बाद एहराम पहनने के बाद ये कंडीशंस लग जाती हैं कि आप अपने बाल नहीं काट सकते, आप अपने नाखून नहीं काट सकते, आप जो है वो नहा नहीं सकते। और इसका भी बड़ा ख्याल रखना होता है कि कोई बाल हम खींच वीच के तोड़ ना दें या कुछ टूट ना जाए, तो इसका काफी ख्याल रखना पड़ता है। फिर आप ये बताएंगे कि हमें नहाना अलाउड नहीं होता। फिर अगर हम कोई परफ्यूम, कोई अत्तर वत्तर अप्लाई करना अलाउड नहीं होता। क्यों सर? इसकी वजह यह है कि बराबर में आप जब उम्रा Hajj कर रहे हो या उम्रा कर रहे हो तो अगर आपने परफ्यूम लगाया हुआ है उससे सामने वाला डिस्ट्रैक्ट हो रहा है तो वो चीज नहीं लगानी। देन आप ये बताएंगे कि हमें कोई वुजू करते हुए रहना है, जब हम एहराम पहने तो कोशिश हमारी होनी चाहिए कि हम हर वक्त वुजू के अंदर रहें। फिर आप ये बताओगे कि इविल एक्ट्स ना करें। इविल एक्ट्स का मतलब है किसी को गाली ना दें, किसी को मारे नहीं, किसी को तंग ना करें, एनिमल्स हंट ना करें, तो ये इविल एक्ट्स ना करें। और शिकार भी करना अलाउड नहीं होता, किसी को मारना अलाउड नहीं है। फिर आप ये बताओगे सेक्सुअल रिलेशनशिप में इंसान को नहीं रहना। अब बच्चा कहता है सर आपने इविल एक्ट्स लिखा और सेक्सुअल रिलेशन अलग लिखा है, तो सेक्सुअल रिलेशन भी तो इविल एक्ट्स में आ गया। बेटा मैंने पहले भी बताया था कि सेक्सुअल रिलेशन, ये कौन सा सेक्सुअल रिलेशन की बात हो रही है, ये बात हो रही है जो, आ, वाइफ और हस्बैंड के बीच में जो सेक्सुअल रिलेशनशिप होता है वो गलत नहीं है। तो they are not allowed, uh, to be indulged in sexual relationship during एहराम। एहराम जब उन्होंने पहना हुआ है तो उनको ये कंडीशंस फॉलो करनी है। और एहराम आपको मीकात से पहले पहनना है। अगर आपने एहराम मीकात से पहले नहीं पहना तो आपने एक टैक्स पे करना है जिसका नाम है दम। और दम आपने टैक्स पे करके आपने क्या करना है, मस्जिद आयशा पर एहराम और इंटेंशन कर लेनी। तो इंटेंशन और एहराम आपने बिफोर मीकात पहनना है। अगर आपने नहीं करा तो आपने टैक्स पे करना है दम, और दम टैक्स पे करने के बाद आपने मस्जिद आयशा जाकर क्या करनी है, इंटेंशन करनी है, और आपने एहराम पहनना है। अब आपने एहराम पहन लिया, एहराम पहनने के बाद आप तलबिया पढ़ेंगे। ये तलबिया क्या है? तस्बीह है। आफ्टर एहराम आप तलबिया पढ़ना शुरू कर देंगे और उसमें कहेंगे here I am at your surface O Allah, here I am no partner do you have, here I am. मतलब इसका क्या है, अगर मैं बात करूं तो इसमें बेसिकली आप लब्बैक पढ़ रहे हो। क्या पढ़ रहे हो? लब्बैक पढ़ रहे हो। जब हम लोग उम्रा करने जाते हैं तो हम इसके अंदर क्या पढ़ते हैं बेटा? हम इसके अंदर पढ़ते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, तो इन्नल हमदा। तो जब हम वो पढ़ रहे हैं तो हम उसके अंदर क्या पढ़ रहे हैं? हम उसके अंदर पढ़ रहे हैं कि ए अल्लाह मैं आपकी हाजिरी में आ गया हूँ, ए अल्लाह आपका कोई पार्टनर नहीं है, ए अल्लाह आप सबसे ग्रेट हैं। हम अल्लाह ताला को प्रेस कर रहे हैं। और जब हम ये तलबिया पढ़ रहे होते हैं, सारे के सारे हाजी जब जो Hajj करने आए हुए हैं वो जब ये सारे लोग पढ़ रहे होते हैं तलबिया, तो जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, जो पत्थर वत्थर होते हैं, वो भी तलबिया पढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो ये हमारे पास है तलबिया। तलबिया के बाद आप ये बताएंगे कि हम लोग एक तवाफ करते हैं जो क्या है तवाफ कुदूम। तवाफ कुदूम के अंदर आप ये बताएंगे कि हमारे पास क्या होता है कि तवाफ कुदूम के अंदर हमारे पास हमारे पास क्या होता है कि सेवन दफा हमें घूमना है। कितनी दफा घूमना है? सेवन दफा घूमना है। सात दफा हमें तवाफ करना होता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर करना होता है। सर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मतलब हमारे पास क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मतलब ये है कि बेटा ये आपके पास होता है क्लॉकवाइज। क्या होता है? ये घड़ी के उसमें। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब है अगर ये आपका काबा है तो काबे से आप इस तरीके से घूम रहे हो, सॉरी इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हो, तो ये आपने क्या करनी है, ये चीज पढ़नी। तो हमारे पास ये चीज आपको क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। फिर आप ये बताओगे कि हमारे पास टोटल क्या होते हैं, इसके अंदर सात दफा आपने घूमना है। और जब आपने सात दफा तवाफ करना है, जैसे ही आपका क्या है, काबा है, काबे के जब आप तवाफ करोगे तो सात दफा घूमोगे। ये आपने पहला चक्कर मारा, ये आपने रमल करोगे। रमल क्या है, आप तेजी से घूमोगे। तेजी से मतलब ये होता है कि इसके अंदर हमें इसके अंदर थोड़ी सी मूवमेंट अपनी बॉडी क्या करनी होती है, मूव करनी होती है, और टोस में से खड़े होकर चलना होता है। जब हम ये तीन दफा घूम जाएंगे, तीन दफा घूम गए, जब तीन चक्कर पूरे हो जाएंगे फिर हम स्लो हो जाएंगे। फिर हम क्या हो जाएंगे, स्लो स्लो, चार जेंटली। पहले तीन दफा रमल एंड then चार आप सुकून से क्या करोगे, तवाफ करोगे। अब देन आप ये बताओगे कि जब पिलग्रिम्स तवाफ कर रहे होते हैं तो उनकी कोशिश ये होती है कि वो हजर असवद को क्या कर लें, किस करें। और अब हजर असवद पे काफी ज्यादा सिक्योरिटी और होती है, बहुत मुश्किल होता है, तो लोग दूर से इशारा कर देते हैं। और आप ये बताओगे कि पिलग्रिम्स इस्तिलाम, इस्तिलाम बेसिकली हमारे पास क्या है कि ट्राई टू किस हजर असवद। हजर असवद बेसिकली ब्लैक स्टोन है जो कि आपके पास बेटा कहाँ से आया है, ये जन्नत का एक पत्थर है। तो हम उसको कोशिश करते हैं कि हम उसकी तरफ पहुंच सकें और हम उसको किस कर सकें, लेकिन अगर नहीं हो रहा तो हम ये चीज का हम दूर से ही उसको देख लेते हैं।
देन आप ये बताओगे कि हमारा जब हम तवाफ कर रहे हैं, तवाफ कुदूम, तो हमारा वुजू होना चाहिए। और ये फरमाया गया है when a person make tawaf his sins will be pardoned with each step and virtues will be added to his account. जैसे जैसे वो तवाफ का एक स्टेप ले रहा है तो उसके गुनाह कम से कम हो रहे हैं और सवाब ज्यादा से ज्यादा हो रहे हैं। तो ये हमारे पास क्या है, तवाफ कुदूम। तवाफ कुदूम आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि तवाफ कुदूम क्या होता है। तो हमने तवाफ कुदूम क्या कर लिया, परफॉर्म कर लिया। अब तवाफ कुदूम के बाद आप ये बताएंगे कि हमने मुकाम इब्राहिम, मुकाम इब्राहिम एक जगह है जहां पे हजरत इब्राहिम नमाज पढ़ते थे, तो वहां पे हम दो नफिल रकातें पढ़ेंगे। और हमें फरमाया गया है and make station of Ibrahim a place of prayer. और आपको याद होगा जब होली प्रॉफिट हमारे पास, जब हमारे पास आ, मुकाम इब्राहिम है तो उसकी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस है कि उधर नमाज पढ़ी जाती थी, तो हम भी क्या करें, वहां पे नमाज पढ़ें। अब मुकाम इब्राहिम पे आपने सबसे पहले एहराम और इंटेंशन, फिर आपने तलबिया पढ़ना शुरू कर दिया, फिर आपने तवाफ कुदूम करा, फिर आपने नमाज पढ़ ली मुकाम इब्राहिम पर। अब आप सई परफॉर्म करोगे। अब ये सई क्या होता है, ये होता है इन द मेमोरी ऑफ हजरत हाजरा। और हजरत हाजरा बेसिकली किसकी अम्मी थी, हजरत इस्माइल की। हजरत इस्माइल और हजरत हाजरा को जब एक जगह पे छोड़ा जाता है जहां पे पानी अवेलेबल नहीं होता, तो हजरत हाजरा, हजरत इस्माइल रो रहे होते हैं, तो हजरत हाजरा भागती हैं in the search of water. जब वो भागती हैं तो उसके बाद वहां से जमजम का पानी निकलता है। तो आप ये बताओगे कि हम वहां पे सात दफा भागते हैं सफा एंड मरवा की हिल्स पर। हम स्टार्ट करते हैं सफा से, देन मरवा जाते हैं, देन मरवा से सफा, देन इस तरीके से हमारा सात चक्कर लगते हैं। अब तो ये बहुत आसान हो गया है क्योंकि अब बहुत एयर कंडीशन और सारी चीजें हो गई हैं, लेकिन पहले आप देखें कितना मुश्किल था उन मदर के लिए, उनका बेटा रो रहा है और रोते हुए वो पानी की सर्च में ढूंढ रही हैं। तो ये हमारी सफा एंड मरवा की इंपॉर्टेंस है, ये हम इसको सई कहते हैं। ये हम क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं द मेमोरी ऑफ हजरत हाजरा। वाटर की सर्च में जब वो भागी तो हमें भी सात दफा भागना होता है सफा एंड मरवा की हिल्स पर। सफा से खत शुरू होता है, मरवा पर खत्म हो जाता है। एंड देन आप ये बताओगे कि कहा यह जाता है behold Safa and Marwa, behold Safa and Marwa are among the symbols of Allah. Then आप ये बताएंगे कि हमारे पास जो वाटर ऑफ जमजम है वो लोग वहां से पीते हैं। जैसे हजरत इस्माइल जब रो रहे थे तो जमीन पर जब मारते हैं तो क्या होता है, पानी वहां से निकलता है। तो जमजम की इंपॉर्टेंस और पिलग्रिम जमजम पीते हैं। और वही बात लिखी हुई है कि हजरत इस्माइल जब रब करते हैं तो जमजम निकलता है। और हम लोग जब भाग रहे होते हैं तो उसके अंदर हमारी कोशिश होती है कि हम अल्लाह का जिक्र अदा करें, हम अल्लाह का जिक्र करें और उसके अंदर अल्लाह से दुआ मांगे। तो ये हमारा पांचवा रिचुअल था सई। देन छठा रिचुअल है, अब आपने आफ्टर फजर ऑफ एट जिलहज, अब आपका असली काम शुरू हो रहा है। आप ये बताएंगे जैसे ही एट जिलहज, या आपने एट जिलहज से पहले सारे काम कर लिए, आफ्टर फजर ऑफ एट जिलहज जोहर आप कहाँ चले गए, मिना चले गए। आफ्टर फजर ऑफ एट जिलहज आप कहाँ चले गए बेटा, मिना। मिना जाकर आपने पांच चार नमाजें पढ़नी है, वैसे पांच पढ़नी है, चार एक दिन की और एक अलग दिन की। एट जिलहज में आपने फजर की नमाज पढ़ी, आप मिना के लिए निकल गए। मिना के अंदर आपने जोहर पढ़ी, असर पढ़ी, मगरिब पढ़ी, इशा पढ़ी।
ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा पढ़ने के बाद आपने नौ ज़िलहज की फजर पढ़ी और फजर नौ ज़िलहज की पढ़ने के बाद आप मिना को छोड़ दोगे। मिना पहुंचे, मिना आफ्टर फजर ऑफ एट ज़िलहज पहुंचे, वहां पे पांच नमाजें पढ़ी, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा आपने चार वहां की पढ़ी, आठ ज़िलहज की, एंड then आप पांचवी नमाज कहाँ की पढ़ी, वहां की। And then after फजर ऑफ नाइन ज़िलहज you will leave for Arafat. जब आप अराफात पहुंचोगे तो वहां पर आप क्या करोगे, ज़ोहर और असर की नमाज कंबाइन पढ़ोगे। ज़ोहर और असर की नमाज कंबाइन पढ़ोगे और बिफोर मगरिब आप अराफात को भी छोड़कर निकल जाओगे। लेकिन अराफात की इंपॉर्टेंस ये है कि it will remind you about the last day, कि लास्ट दिन के अंदर भी क्या होगा कि आप लोग क्या होगे, आओगे। और अराफात के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि अल्लाह अराफात में क्या होता है कि लोवेस्ट हेवंस पे आ जाता है और अल्लाह कहता है कि मुझसे मांगो, और मांगने के बाद क्या होता है कि अल्लाह हमें वो चीज प्रोवाइड करता है। अराफात पे जाना ऑब्लिगेटरी है। और आप ये बताओगे कि प्रॉफिट ने फरमाया कि halting in the field of Arafat is Hajj. Hajj के आज का एक रुकन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, वो क्या है, अराफात के अंदर स्टे। तो आपने सबसे पहले क्या सीखा बेटा, आपने फजर पढ़ी आठ ज़िलहज की, आप मिना के लिए निकल गए। मिना के अंदर आपने ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा पढ़ी आठ ज़िलहज की, फजर पढ़ी नौ ज़िलहज की, फिर आप निकल गए अराफात के लिए। अराफात के अंदर आपने सिर्फ ज़ोहर और असर पढ़ी नौ ज़िलहज की और वो भी कंबाइन पढ़ी। अब जब आप मुजदलिफा चले गए तो मुजदलिफा के अंदर आपने क्या करा, बिफोर मगरिब लीव करा था। नाइन ज़िलहज में आप मगरिब तक वहां पर पहुंच गए। मगरिब और इशा आप वहां पे कंबाइन पढ़ोगे। क्या पढ़ोगे, मगरिब और इशा कंबाइन पढ़ोगे। अराफात में ज़ोहर और असर, यहाँ पे मगरिब एंड इशा। मगरिब एंड इशा आपने कंबाइन करके पढ़ी और उसके बाद आप ये बताओगे कि आप यहाँ से 49 पेबल्स एटलीस्ट कलेक्ट करोगे। एटलीस्ट का मतलब है आप 70 भी कलेक्ट कर सकते हो। अगर आपकी कोई प्राइवेट दुश्मनी है शैतान से तो आप क्या कर सकते हो, 70 भी कर सकते हो। लेकिन कभी-कभी निशाने छूट जाते हैं, तो इसलिए कहा जाता है कि आप ज्यादा से ज्यादा कलेक्ट करके लाएं। तो 49 पेबल्स आपने क्या कर लिए, कलेक्ट कर लिए। आपने नौ ज़िलहज पे मगरिब और इशा पढ़ ली थी। अब आफ्टर टेन ज़िलहज आपने क्या करा, फजर की नमाज पढ़ी और फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने वहां पे वहां से लीव कर दिया। अब जब आपने मुजदलिफा छोड़ दिया तो अब आप वापसी कहां पर आ चुके हैं, मिना के अंदर आ चुके हैं। अब मिना के अंदर आप एक चीज करेंगे, रामी। रामी का मतलब होता है हिटिंग स्टोन। अब आप क्या करेंगे, मिना के अंदर आप आ चुके हैं, दस ज़िलहज चल रहा है, मिना के अंदर आप शैतान को स्टोनिंग करेंगे। शैतान को स्टोन क्यों करेंगे? क्योंकि जब हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल को काटने जा रहे थे, ज़िबा करने जा रहे थे, तो शैतान उनको जब मिसगाइड कर रहा था तो हजरत इब्राहिम ने उनको शैतान को वो मारे थे। तो हम पेबल्स क्या करते हैं, उनको थंब और फोर फिंगर में पकड़ना होता है। थंब और फोर फिंगर, फोर फिंगर मतलब शहादत की उंगली, उसके बीच में पकड़ के आपने उसको थ्रो करना होता है। जब आप थ्रो करते हो तो आप क्या करते हो कि दस ज़िलहज को आपने 49 होते हैं टोटल, दस ज़िलहज को आप सिर्फ सात मारते हो। दस ज़िलहज को आप जमारतुल उक़बा पे सात मार कर आते हो। हमारे पास तीन शैतान की वो है, जमारतुल उक़बा, जमारतुल सुगरा, जमारतुल वस्ता। दस ज़िलहज को सिर्फ आप जमारतुल उक़बा पे मारोगे एंड then ग्यारह और बारह को आप तीनों पर सात सात मारोगे। पहला आपने सेवन मारे दस को, फिर आप ग्यारह बारह को इक्कीस इक्कीस मारोगे, तो इक्कीस और इक्कीस कितने हो गए, फोर्टी टू, फोर्टी टू और सेवन कितने हो गए, फोर्टी नाइन। तो दस ज़िल Hajj को आपने जमारतुल उक़बा को सात पत्थर मारे, ग्यारह और बारह को आपने क्या करे, इक्कीस इक्कीस मतलब मारोगे, सारे उसको मारोगे ये, लेकिन आप बाद में बताओगे। यहाँ पे मैंने सिर्फ रामी के अंदर ऐसी मेंशन किया हुआ है। रामी जब आपने दस ज़िल Hajj को सात पत्थर मार दिए, सात पत्थर मारने के बाद अब आप करोगे सेक्रीफाइस, आप जानवर ज़िबा करोगे। तो एनिमल जब आप सेक्रीफाइस करोगे तो ये हम किसी मेमोरी में कर रहे हैं कि हजरत Ibrahim was willing to sacrifice his son for Allah, Hazrat Ismail was ready to give his life. आप ये बताओगे whoever performs Hajj he must slaughter an animal such as he can afford. अब इसके अंदर ये होता है कि या तो हम यहाँ पे कुर्बानी कर सकते हैं, या फिर हम वहां पे कुर्बानी कर सकते हैं, या फिर हम वहां पे क्या कर सकते हैं, किसी कॉन्ट्रैक्टर को कह सकते हैं कि भाई आप हमारे बिहाफ पे कुर्बानी कर लो, या फिर हम क्या कर सकते हैं कि उसकी जगह पे पैसे भी दे सकते हैं। तो और इसमें यह भी होता है कि अगर हम पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते तो हम उस हिसाब से कुर्बानी का कोई डिसीजन ले सकते हैं। कुर्बानी करने के बाद हम बाल काटते हैं। बाल काटने के अंदर मेल क्या करते हैं, ट्रिम करते हैं और शेव, मोस्टली शेव कर रहे होते हैं। आप ये बताओ कि ज्यादातर गंजे हो जाते हैं। फीमेल्स क्या करती हैं, अपने थोड़े से बाल काटती हैं। प्रॉफिट ने शेव करने वालों के लिए तीन दफा दुआ करी और ट्रिम करने के लिए एक दफा के लिए दुआ करी। बहुत सारे लोग क्या होते हैं, गंजे होकर नहीं आते, वो कहते हैं यार सर हम गंजे हो जाएंगे, सब कहेंगे गंजा पटेल, तो इसलिए वो लोग नहीं होते। लेकिन आप ये देखें प्रॉफिट ने दुआ किसके लिए ज्यादा करी बेटा, तीन दफा दुआ करी जो शेव करके आ रहे हैं। तो फिर आप ये बताओगे जैसे ये बाल और कट गए तो अब you are free from एहराम, तलबिया भी आपने रोक दी। अब आप करोगे तवाफ जियारत। तवाफ जियारत आपके ऊपर कंपलसरी जो है वो हमारे पास है। टेन ज़िल Hajj को हम क्या करते हैं, ये हम प्रैक्टिस करते हैं, then it is same as तवाफ कुदूम। Then जब दस ज़िल Hajj को आपने ये सारी चीजें कर ली, तो दस ज़िल Hajj को सारी चीजें करने के बाद ग्यारह बारह ज़िल Hajj को आप इक्कीस इक्कीस पेबल्स मारोगे, सुगरा को साथ, उकबा को साथ और वस्ता को साथ। फिर आप करोगे तवाफ विदा, जो कि ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये फेयरवेल तवाफ होता है और ये आप कभी भी कर सकते हो जब आप मक्का को छोड़कर जा रहे हो। तो ये हमारे पास पूरा क्या है, method of Hajj. Method of Hajj के अंदर बेटा आपने पूरा पूरी कहानी को एक्सप्लेन करना है। Hajj में सबसे पहले क्या हुआ बेटा, आपने एहराम पहना और आपने इंटेंशन करी, एहराम प्लस इंटेंशन। एहराम प्लस इंटेंशन के बाद बेटा क्या हुआ कि आपने उसके बाद तलबिया स्टार्ट कर दी। तलबिया के बाद बेटा क्या हुआ, आपने तवाफ कुदूम करा। तवाफ के कुदूम करने के बाद आपने बेटा क्या करा, आपने मुकाम इब्राहिम पर नमाज पढ़ी। मुकाम इब्राहिम पर नमाज पढ़ने के बाद आपने क्या करा, आपने ये चीज करी कि मुकाम इब्राहिम के बाद आपने सई परफॉर्म करा। सई परफॉर्म करने के बाद अब आप कहां पर गए, मिना। आफ्टर आफ्टर कहां पर, फजर ऑफ एट ज़िल Hajj आप मिना के लिए लीव करोगे। वहां पे आप टोटल पांच नमाजें पढ़ोगे, आठ ज़िल Hajj की ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, और नौ ज़िल Hajj की क्या पढ़ोगे बेटा, आप पढ़ोगे अल्लाह भला करे आ, आ, वो फजर। उसके बाद आप चले जाओगे अराफात। आपने क्या करा, अराफात चले गए। अराफात के अंदर आप ज़ोहर और असर क्या पढ़ोगे, कंबाइन, और फिर अराफात से आप निकल जाओगे मुज़दलिफा। मुज़दलिफा के अंदर मगरिब इशा कंबाइन पढ़ोगे और फिर आप फजर के उसके बाद कहाँ पे चले जाओगे, वहां पे पत्थर वत्थर कलेक्ट करें, फिर आप चले जाओगे मिना।
मिना के अंदर आप क्या करोगे, ये परफॉर्म करोगे और सात पत्थर मारोगे। फिर आप क्या करोगे, सेक्रीफाइस करोगे। फिर आप क्या करोगे, बाल काटोगे। बाल काटने के बाद आपने क्या कर लिया, अब आप एहराम से फ्री हो गए। एहराम से जैसे ही फ्री हुए तो आप तवाफ़ ज़ियारत और ये सारी चीजें परफॉर्म करोगे और उसके बाद आपने तवाफ़ विदा और परफॉर्म कर लिया। अब हमारे पास है डिफरेंस बिटवीन Hajj एंड उमरा। उमरा हर वक्त हो सकता है, उमरा सुन्नत है, लेकिन हज हर वक्त नहीं हो सकता, हज सिर्फ ज़िल हज में हो सकता है। हज सुन्नत नहीं है, हज फर्ज है। उम्रे के अंदर आप एहराम पहनते हो, हज में भी पहनते हो। उम्रे के अंदर आप इंटेंशन जो है वो करते हो, हज में भी करते हो। तवाफ उम्रे में करते हो, हज में भी करते हो। सई उम्रे में करते हो, हज में भी करते हो। आप क्या करते हो, हेड शेव करते हो, उम्रे में भी होता है, हज में भी होता है। मुज़दलिफा, अराफात, रामी और सेक्रीफाइस ऑफ एनिमल, ये चारों चीजें उम्रे में नहीं होती लेकिन हज में होती हैं। तो ये चार चीजें आप हटा के उम्रा, पेपर में उम्रे पे भी दस मार्क का सवाल आ सकता है। तो अब हमारे पास ये है कि यार किस तरीके से सवालात आ सकते हैं, तो हम सवालात देख लेते हैं बेटा। Write about the rituals that took place on the first three days of annual pilgrimage. तो बेटा आप इसमें 11 एंड 12 का नहीं बताएंगे, सिर्फ 8, 9 एंड 10 का बताएंगे। उससे पहले की कहानी, 8 की कहानी, 9 की और 10 की। अगर आपने इससे ज्यादा लिखा तो एग्जामिनर आपको मार्क्स क्या करेगा, एक्स्ट्रा कुछ नहीं देगा। सही है, मार्किंग स्कीम आप देख सकते हैं। फिर सवाल है describe any of the following elements of pilgrimage. एहराम, सई, रामी, कुर्बानी। अब थ्री बताने तो आपने एहराम बता दिया, सई बता दिया, रामी बता दिया या कुर्बानी, ये तीनों में, चारों में से कोई तीन बता दिए, कोई मुश्किल नहीं है। फिर सवाल आएगा write about a detailed account of the following एहराम, तवाफ, तवाफ सारे बताओगे एंड सई। तो ये हमने कर लिया, ये भी कोई मुश्किल बात नहीं है। फिर फिर सर हमारे पास है तवाफ पे जो दस मार्क का सवाल आया वो भी हम करेंगे अलग से। फिर हमारे पास है and the complete the Hajj or Umrah in the service of God. What observances does a pilgrim complete in the performance of Umrah and how is Umrah different to Hajj? तो सबसे पहले आप उम्रे के बारे में बताएंगे और उसके बाद आप उम्रे के अंदर वही मेथड बताएंगे जो हमने, जो चीजें उम्रे में नहीं होती वो चीजें डिस्कस नहीं करेंगे, पूरा सेम मेथड होगा, बस वो चीजें आप नहीं करेंगे और डेट्स मेंशन नहीं करेंगे। सही है। फिर आपने क्या करा, एंड में डिफरेंस बता दिया। फिर सवाल है व्हाट, ये अभी हम इस सवाल को भी देखते हैं बाद के अंदर, ये भी हम प्रैक्टिस करेंगे कि दस ज़िल हज का क्या सवाल आया था। अच्छा, उसके बाद हमारे पास है Pilgrimage to the house of those who can afford the journey, for who is the annual pilgrimage compulsory and which Muslim are exempted from it, कौन लोग नहीं कर सकते, what things are forbidden to pilgrims while in the state of ihram। तो ये अलग से एक सवाल है, ये भी घुमा फिरा के, लेकिन हम कंटेंट उसी में से ही यूज करेंगे। फिर सवाल है, ये तो बेनिफिट्स पे सवाल आ गया, Outline the main observances of the annual pilgrimage. तो पूरी कहानी हम हज की क्या कर देंगे, लिख देंगे। तो इस तरीके से हमारे पास सवालात आते रहते हैं जिसका हमें क्या रखना है बेटा, बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। फिर हमारे पास है what beliefs and practices, stoning the Jamarat क्या हो गया बेटा, रामी, परफॉर्मिंग सई एंड असेंबलिंग एंड अराफात, तो अराफात के बारे में आपने बता दिया, कोई अलग चीज नहीं आएगी।
Outline the main events of the annual pilgrimage. अब क्या नई चीज आ सकती है? Celebration on the tenth Zilhajj by the rest of Muslim community. हम नॉर्मल लोग क्या करते हैं, हम लोग कुर्बानी करते हैं, तो आप ये बताओगे it is a public holiday. Morning के अंदर ये लोग क्या करते हैं, सबसे पहले फजर की नमाज पढ़ते हैं, फजर के बाद ईद की नमाज पढ़ते हैं, ईद की नमाज जल्द से जल्द पढ़ते हैं। और आप ये बताओगे फिर वो जानवर काटते हैं, जानवर जब काटते हैं, जब they can afford, अगर नहीं अफोर्ड कर सकते तो वो हिस्सा विस्सा कर लेते हैं। जानवर जो है वो जानवरों के अंदर जब वो जानवर जो खरीदेंगे वो उसके अंदर एक चीज चेक करेंगे बीमार तो नहीं है, बीमार जानवर की कुर्बानी अलाउड नहीं है, जानवर अंधा तो नहीं है। तो सर कैसे पता चलेगा? जानवर को चेक किया जाता है, जब ले रहे होते हैं तो चेक किया जाता है इसकी आंखें सही काम कर रही है, क्योंकि अंधा हुआ हम उसको नहीं काट सकते। उसकी एज प्रॉपर है, दो साल का हो जाता है। जैसे गाय के अंदर क्या होता है, दो साल का होता है, बकरे अ, उसके अंदर अ, उसके अंदर दो दांत, हम लोग दो दांत से देख रहे होते हैं, वैसे वो दो साल होता है। इसी तरीके से जो बकरे और दुम्बे होते हैं ना, उनके अंदर ये होता है कि वो छह महीने के बाद अगर वो अच्छी उस पर आ गए, अच्छी ग्रोथ पे, तो हम उसको क्या कर सकते हैं, जिबा कर सकते हैं। तो ये एनिमल्स की क्वालिटी होती है। फिर हम जो कसाई रख रहे हैं उस कसाई को बोला जाता है कि भाई नाइफ का रखो, शार्प रखो, कि वी आर रिस्पॉन्सिबल के भाई एनिमल को पेन ना हो, जानवर को जरा सा भी पेन ना हो। और आप ये बताओगे कि जब हम उसको क्या करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं ऑन the streets या फिर स्लॉटर हाउस के अंदर, कराची के अंदर, तो जहां दिल चाहता है जानवर को गिराए और उसके बाद क्या कर दिया जाता है, उसको काट दिया जाता है। काटने के बाद जब गोश्त गो, उसका जो गोश्त होगा जब वो डिवाइड होगा तो उसके तीन पोर्शन, एक जो है उसका हिस्सा घरों का, एक हिस्सा क्या है रिलेटिव्स का, और एक हिस्सा गरीबों का। हमारे उसमें मसला ये है, हम अच्छा गोश्त अपने लिए रख लेते हैं, बुरा गोश्त उससे थोड़ा बुरा गोश्त रिलेटिव्स को, और हड्डियां वड्डियां पुअर को। वन थर्ड का मतलब है हर चीज का हिस्सा, वन थर्ड का मतलब ये है कि हर चीज इक्वल हो। क्या अच्छा गोश्त एक इस तरीके से कि अच्छा गोश्त का भी वन थर्ड, बुरे गोश्त का भी वन थर्ड, और घटिया गोश्त का भी वन थर्ड। फिर आप ये बताओगे कि क्या होती है गेट टुगेदर्स और होती है जिसमें वो लोग बारबेक्यू और ये सारी चीजें हमारे पास आती हैं। तो अगर हमारे पास अगर सवाल आ जाए इस तरीके का कि भाई दस ज़िल हज को क्या होता है, तो वो सवाल देख लेते हैं कि किस तरीके का आया हुआ है, ताकि आप लोगों की जिंदगी बेटा क्या हो जाए, आसान हो जाए। अब what acts do pilgrims Hajj per, Hajis perform on the 10th of Zilhajj and how does the rest of the Muslim community। तो मैं पूरी दस ज़िल हज की डिटेल बता दूंगा, दस ज़िल हज को क्या क्या होता है, और फिर मैं क्या बताऊंगा कि भाई बाकी लोग कैसे सेलिब्रेट करते हैं, तो वो भी बता दूंगा जो अभी हमने डिस्कस करा। फिर हमारे पास आएगा बेनिफिट्स ऑफ हज। अगर मैं बेनिफिट्स ऑफ हज की बात करूं तो बेनिफिट्स ऑफ हज के अंदर बेटा मैं क्या बताऊंगा, कि सबसे पहले इंडिविजुअल बेनिफिट ये है कि it fulfil your obligation. Pilgrimage is duty for those who can afford the journey. तो हमारे पास क्या है, पिलग्रिमेज क्या है बेटा, एक ड्यूटी है। तो आप ये बताओगे कि हमारे पास क्या है, हमारा जो फर्ज है वो फर्ज क्या हो जाएगा बेटा, पूरा हो जाएगा। फिर it is a act of इबादत। देखें अगर हम देखें तो हम जब ये सारी चीजें हज पे जा रहे हैं तो हज पे हम नमाज पढ़ रहे हैं, हज पे हम लोगों को ज़कात से मदद कर रहे हैं, हज पे हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, हर चीज के अंदर हमारी इबादत इन्वॉल्व है, हम नेक बन रहे हैं। फिर अल्लाह ताला खुश होते हैं, अल्लाह ताला की हमें प्लेजर मिलती है, अल्लाह ताला जो है वो हमें आ, हम जब ये सारी चीजें अल्लाह ताला के आ, हिसाब से कर, कर रहे हैं, फिर हम पेशेंस आ रहे हैं कि भाई एहराम के अंदर कोई उल्टी चीज नहीं कर सकते, एहराम के अंदर हमें कंट्रोल रखना है, गालियां नहीं दे सकते। तो जब वो पेशेंस आ रहा है तो मैं स्पिरिचुअल जिहाद परफॉर्म कर रहा हूँ। आप ये बताओगे कि मेरे जो गुनाह है वो सारे माफ हो जाएंगे। क्या फरमाया गया, whoever performs Hajj and does not commit any evil will go free of sins as on the day of his mother bore him. जैसे एक बच्चा पैदा होता है तो वो कोई गुनाहगार नहीं होता, तो इसी तरीके से उसके सारे गुनाह क्या हो जाएंगे बेटा, माफ हो जाएंगे। फिर हम्बलनेस आती है उसके अंदर, वो ये देखते हैं यार गरीब बंदा भी हज करने आया, मैं भी बंदा हज करने आया हूँ, सब एक रिचुअल कर रहे हैं, कोई अलग रिचुअल नहीं कर रहा। फिर वो ये बंदा देखता है कि यार जब अल्लाह ताला ने मुझे बुलाया, अल्लाह ताला की इस पे काला गोरा कोई नहीं है, सबके लिए सब इक्वल है। अगर किसी ने अल्लाह ताला ने ही मुझे पैसे दिए हैं, फिर जब वो सारे रिचुअल्स करता है उसको पता चलता है यार उस वक्त हमारे नबियों ने कितनी एफर्ट्स करी हमारे लिए, तो एक ह्यूमिलिटी आती है, सेल्फ कंट्रोल आता है, उसके अंदर से जो प्राइड है वो सारा खत्म हो जाएगा। फिर आप ये बताओ कि डिसिप्लिन आ रहा है, क्योंकि तवाफ में अगर वो देखेगा कि यार सुबह मैं जल्दी तवाफ कर लूं, या फिर तवाफ के अंदर बहुत रश है, तो उसके अंदर वो तवाफ के अंदर पेशेंस आ रहा है, उसके अंदर उसके अंदर डिसिप्लिन आ रहा है। फिर वो नमाज की पाबंदी कर रहा है कि यार नमाज पढ़ लेता हूँ। फिर it reminds of us final journey. कैसे अराफात के मैदान में जब जाएगा तो उसको याद आएगा कि यार मुझे मेरी मुलाकात यहाँ पर होनी है, और जब उसको फाइनल जर्नी के बारे में बताया जाएगा और उसको जब वो वो पहनता है, एहराम पहनता है, तो उसको बताया जाता है कि तुम जब मरोगे तो तुम्हारे पास इसी तरीके से तुम्हें कपड़ों में लपटा जाएगा, कोई कपड़ों की वैल्यू नहीं है, हर चीज तुम्हें इसी तरीके से होगी। तो जब ये चीज होती है तो वो रिस्पॉन्सिबल बनता है कि यार मैं कभी भी मर सकता हूँ। तो ये हमारे पास ये चीज है। Then a communal benefit, sense of togetherness आती है। कैसे सेंस ऑफ टुगेदरनेस आ रही है? क्योंकि हम किसी के भी स्टेटस, रेस, किसी भी कलर, वो कहाँ से बिलोंग कर रहा है, किस तरीके से बिलोंग कर रहा है, काला है, गोरा है, अमीर है, गरीब है, सब एक साथ एक बंदे क्या कर रहे हैं, हज कर रहे हैं। और जब वो हज कर रहे हैं तो उनके अंदर क्या आ रही है, सेंस ऑफ टुगेदरनेस आ रही है। Then it reminds us about the creation of Allah कि हर चीज में हम सेम है, हमारा एहराम सेम है, हमारा जो हज का मेथड है वो सेम है, हमारे एहराम का कलर सेम है, हर चीज अल्लाह ने बनाई है, अल्लाह के हिसाब से हम हर चीज कर रहे हैं। यूनिटी आती है, इक्वालिटी, एक सेंस ऑफ इक्वालिटी आती है कि अल्लाह की नजर में सब इक्वल है। और जब हमें याद आता है कि अल्लाह प्रॉफिट ने फरमाया था कि no Arab है superior over non Arab and no non Arab है superiority over an Arab.
फिर हमें मुसलमान जब एक जगह पे जमा हो रहे हैं तो it shows the power of मुसलमान के मुसलमानों के साथ अगर गलत करोगे तो मुसलमान कोई छोटी कौम नहीं है। मुसलमान जब जमा होते हैं, मुसलमान जब इकट्ठा होते हैं तो एक यूनिटी होती है, एक ब्रदरहुड होती है। Then it flourishes your economy. जब आप हज करने जाते हो, अभी कोविड में जब हज बंद हो गया तो लोगों का नुकसान हुआ, एहराम बिकता है, वहां पर जाके लोगों का बिजनेस चलता है, वहां से आप ये सोचो कि एयरलाइंस वालों का बिजनेस चल रहा है, हज वालों का काफी हर एक आपकी it flourishes your economy. Then आप ये बताओ कि डिफरेंट लीडर्स आके वहां पे मुलाकात कर सकते हैं, उससे रिलेशंस अच्छे हो रहे हैं, वो क्लोज हो रहे हैं, एक मुसलमानों की जो बॉन्डिंग है, जो मुसलमानों की स्ट्रेंथ है, वो क्या हो रही है, वो आ रही है। And then global issues can be resolve, वहां पे डिस्कस किए जाते हैं ग्लोबल इश्यूज के भाई ये सारी प्रॉब्लम्स हम मुसलमान कम्युनिटी को फेस हो रही है, सीरिया में इतना वो हो रहा है, पैलेस्टाइन में इतना जुल्म हो रहा है, तो जब एक जगह पे सब जमा होंगे तो प्रॉब्लम डिस्कस हो सकती है। तो ये सारी चीजें होपफुली आप लोगों को समझ आ गई होंगी कि कम्युनल बेनिफिट्स क्या होते हैं। अब हमारे पास ये सवाल कहाँ पर आया और किस तरीके से आया है, तो हम ये चीज देख लेते हैं। How do Muslims individual and the Muslim community benefit from the annual pilgrimage Hajj? तो ये बेनिफिट्स पे क्या आ गया, सवाल आ गया। बेनिफिट्स के बाद हमारे पास तवाफ, देखें तवाफ आपने पढ़ा, लेकिन तवाफ पे आपके पास दस मार्क का क्या आ सकता है बेटा, सवाल आ सकता है कि तवाफ किस तरीके से होते हैं, कितने तरीके के तवाफ होते हैं और आप उसको किस तरीके से क्या कर सकते हो, परफॉर्म कर सकते हो। तवाफ का इंट्रोडक्शन पैराग्राफ बनाओगे, सवाल क्या है तवाफ पर पहले वो देख लेते हैं, देन हम लोग तवाफ का वो देख लेते हैं, आंसर भी देख लेते हैं। अगर मैं तवाफ की बात करूं तो सवाल आया outline the various kinds of tawaf around the Kaaba required during the annual pilgrimage and describe the conditions for performing them. अब हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ तवाफ बताने हैं। इंट्रोडक्शन में बताओगे कि तवाफ सेवन सर्कुलेशंस होती हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपने घूमना होता है। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब यह है कि ये इस पोजीशन में घूम रही है, उल्टा घूम रहा है। कुरान ने क्या फरमाया, then let them complete the rites prescribed for them, perform their vows and circumambulate the ancient house. अल्लाह के घर को क्या करो, तवाफ करो। तवाफ करने के अंदर आप ये बताओगे कि प्रॉफिट ने फरमाया when a person make tawaf his sins will be pardoned with every each with every uh, step and जो आपके वर्च्यूज हैं वो क्या होगा, virtues will be his abode, या फिर वर्च्यूज क्या हो जाएंगे उसके बढ़ जाएंगे। अब आपने इंट्रोडक्शन पैराग्राफ देने के बाद आपने तवाफ कुदूम के बारे में बता दिया कि तवाफ कुदूम सेवन सर्कुलेशन होती है जिसके अंदर हमें तीन दफा क्या करना होता है, रमल करना होता है, देन हम लोग स्लो स्लो घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर। हमारा वुजू होना जरूरी है और हम इस तवाफ को कब परफॉर्म करते हैं, एट से एट ज़िलहज से पहले क्या कर रहे होते हैं, हम इसको परफॉर्म कर लेते हैं। तो ये हमने तो कहानी बता दी। कहानी बताने के बाद अब आपने तवाफ़ कुदूम के बाद आपने बताया तवाफ़ ज़ियारत। तवाफ़ ज़ियारत होता है दस से बारह ज़िलहज के बीच में आप कर सकते हो। वैसे कहा यह जाता है कि दस ज़िलहज को कर लो, लेकिन दस से बारह ज़िलहज के बीच में आप ये कर सकते हो। और आप ये बताओगे कि ये एहराम के बगैर भी हमारे पास ये परफॉर्म हो सकता है। इसको हम तवाफ तवाफ़ इफादा भी कहते हैं और आप ये बताओगे ये ऑब्लिगेटरी है, ये परफॉर्म करना लाजिम है। फिर एक होता है तवाफ़ विदा। तवाफ़ विदा फेयरवेल तवाफ़ होता है, ये वाजिब होता है, ऑब्लिगेटरी नहीं होता। It is done when someone is leaving Makkah. ये परफॉर्म करो और अगर परफॉर्म नहीं करते तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट उसकी सेक्रीफाइस क्या कर रहे होते हैं, ये चीज कर रहे होते हैं। फिर हमारे पास है तवाफ़ नफला। तवाफ़ नफला क्या है, पार्टी नहीं है, it is an extra tawaf to gain extra rewards कि भाई हमने ज्यादा तवाफ कर लिए। अब ये हो गए तवाफ की टाइप्स, तवाफ कुदूम, तवाफ ज़ियारत, तवाफ विदा, तवाफ नफला। तवाफ नफला के बाद हमारे पास है कंडीशंस ऑफ तवाफ। सात दफा हमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर घूमना है। फर्स्ट थ्री जो है वो जल्दी जल्दी हमें घूमना होता है, चार दफा स्लो घूमना होता है। फिर आप ब्लैक स्टोन को किस करते हो, जिसको हम सलाम कहते हैं, इंटेंशन करते हैं कि I intend to perform tawaf of sacred mosque to accept it. जब हम इसके अंदर तवाफ करें तो हमें वुजू होना चाहिए और इसमें इसके अंदर दुआ करें, O our Lord grant us good of this world of the hereafter and save us from hell fire. तो ये हमारी कंडीशंस हैं तवाफ की, जो कि हमारी क्या होनी चाहिए बेटा, फुलफिल होनी चाहिए। तो ये आपके पास सवाल आए, इसका कंटेंट इतना बड़ा नहीं होगा क्योंकि इसके ऊपर इतनी नॉलेज नहीं है, लेकिन आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से बेटा क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। तो ये हमारे पास तवाफ पे देखें कुछ हज पे सवाल आ सकता है, हज या उम्रे के मेथड आ सकते हैं, कोई भी मेथड का नाम दे सकते हैं, वो बोल सकते हैं बता दो, या ये बोल सकते हैं इस दिन कौन से मेथड्स हो सकते हैं। फिर ये हो सकता है कि वो बेनिफिट्स का पूछ ले या फिर तवाफ पे दस मार्क का सवाल आ जाए। अब सवाल in your opinion should Hajj be performed as many times as possible in a Muslim life, give reasons for your answer. तो हम इससे एग्री भी कर सकते हैं और डिसएग्री भी। अगर मैं एग्री करूंगा तो मैं बोलूंगा कि हाँ बिल्कुल हम कर सकते हैं कि हमें किसी और की हेल्प नहीं करनी चाहिए, जो सामने वाले वो अपने पैसों से हज करें, और इसके अंदर ये है कि भाई हमें सवाब ज्यादा से ज्यादा मिलेगा और ये सारी चीजें कि हमारा अल्लाह से रिलेशन क्लोज हो जाएगा। लेकिन मैं ये भी कह सकता हूँ कि यार मैं इससे डिसएग्री करता हूँ कि हमें ज्यादा नहीं करना चाहिए, एक दफा हज करो और वो पैसे हम किसी और को स्पॉन्सर कर सकते हैं और किसी और को हज करा सकते हैं उस पैसों से, क्योंकि हमने तो हज करा, हमें सवाब मिला, वह हज एक दफा करना चाहिए। और हम जब दूसरों को पैसे दें तो उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि वो लोग भी क्या कर सकते हैं बेटा, हज कर सकते हैं। तो आप जिससे एग्री करोगे उसके फायदे लिख दोगे। Why do you think pilgrims strive so hard to touch the black stone? तो आप हजर असवद की इंपॉर्टेंस बता दोगे। हजर असवद के बारे में आप ये बताओगे कि आप जब हजरत इब्राहिम ये काबा बना रहे थे तो एंजल जिब्राइल ये जन्नत का ये पत्थर लाए थे। फिर आप ये बताओगे कि जो हजरत इब्राहिम ने जब बनाया था तो ये वो पार्ट का सिर्फ एक हिस्सा सिर्फ ओरिजिनल है, बाकी सब क्या हो चुका है, बाकी सब तो टूट गया था और उसके बाद फिर चेंज हुआ था। फिर आप ये बताओगे कि हम क्या है कि हमारे पास जब हम इसको टच कर रहे हैं तो हमें ये बात पता चल रही है कि यार होली प्रॉफिट और ये जो हज़रत इब्राहिम है ये उनकी क्या है, उनकी तरफ से ये चीज़ थी। फिर हमारे पास क्या है कि हम एक आ, हमें एक हिस्ट्री याद आती है कि ये क्या है कि ये प्रॉफिट ने इसको किस करा, इसको प्रॉफिट, ये प्रॉफिट की सुन्नत थी और इसकी इंपॉर्टेंस पता चलती है कि काला क्यों हो रहा है, ये वाइट कलर का था, ये हमारे गुनाहों की वजह से काला हो रहा है। तो that's why we try so hard for it. फिर सवाल है what is the significance of the black stone to Muslims, तो same as question two. Why in your opinion it is desirable that the pilgrim should visit Medina after the performance of Hajj और Umrah? क्यों मदीना को विजिट करना चाहिए आफ्टर हज या उमरा? तो हम उसकी क्या बताएंगे, हम उसकी इंपॉर्टेंस बताएंगे। हम उसकी इंपॉर्टेंस ये बताएंगे कि मदीना जो है वो आपके पास एक बहुत अच्छी सिटी है, उसकी एक अलग ही हिस्ट्री है, इस्लाम जो फैला वो वहां से फैला। और आप ये बताओगे कि होली प्रॉफिट ने यहाँ पे रहने का खुद सोचा, मक्का के रहने के बाद भी यहाँ पे रहे, और इससे हमें बात पता चलती है कि ये कितनी इंपॉर्टेंट है। फिर आप ये बताओगे कि प्रॉफिट भी कहाँ पे बड़ी हुए है, मदीना के अंदर हुए हुए, और प्रॉफिट की ये हदीस है कि who makes pilgrimage and then visits my grave after my death is like the one who visits me in my life. तो मुझे विजिट करो। तो इसलिए लोग क्या करते हैं, मदीना को क्या करते हैं बेटा, विजिट करते हैं। तो मदीना की एक अलग ही क्या है, वाइब है, इसलिए मदीना इंपॉर्टेंट है। फिर सवाल आएगा explain how the outward actions performed during Umrah improve the pilgrim's inner spirituality. कि अगर हम जो आउटर वो कर रहे हैं तो उसके अंदर हम क्या है, जैसे अगर हम एहराम पहन रहे हैं तो हमें ये बात पता चल रही है कि यार हमें मरना है और हम यही कपड़े पहनकर हमें दफनाया जाएगा। हमें ये बात पता चलती है कि हम क्या होगा जब हम तलबिया पढ़ रहे हैं तो हमें ये बात पता चल रही है कि हम अल्लाह के पास है, अल्लाह हमारा क्रिएटर है। तो एक अंदर से स्पिरिचुअली हम क्या हो रहे हैं, प्योर हो रहे हैं। हमें ये चीज पता चल रही है कि किस तरीके से क्या चीज होनी है। फिर हम ये है कि भाई जब हम लोग क्या है कि काबा के अंदर जब वो करते हैं सफा मरवा के उसमें भागते हैं तो हमें ये बात पता चलती है कि उस वक्त हजरत हाजरा किस तरीके से भागी थी। उसके बाद जब हम लोग अरफात के अंदर, अच्छा उमरा पूछा ना, तो उमरे के अंदर अरफात नहीं होता, वरना हम अरफात वाली बात भी लिखते थे। तो ये हमारे पास कहानी है और ये हमने आंसर हमारा लिखा हुआ। फिर हमारे पास सवाल है what in your opinion are Muslims reminding themselves of when they celebrating Eid ul Azha. तो ईद उल अज़हा के अंदर हम क्या रिमाइंड करा रहे हैं, हम ये कर रहे हैं कि Hazrat Ibrahim was ready for sacrificing his son for a God sake. इसीलिए कहते हैं कि जानवरों को पहले से लाओ ताकि आपको उससे मोहब्बत हो, जब आप उसको काटो तो क्या हो कि यार आपको दुख फील हो, एक थोड़ी सी वो फील हो। उसके बाद आप ये बताओगे कि हमें ये बात पता चलती है कि अल्लाह के हमें ऑर्डर्स को क्या करना है, हर चीज़ में क्या करना है, फॉलो करना है। फिर हम जब गरीबों के अंदर गोश्त वोश्त बालते हैं तो हमें पता चलता है कि यार गरीबों के क्या दर्द है, गरीबों के पास गोश्त नहीं, उनको सालों में एक दफा गोश्त मिल रहा है। तो ये सारी चीजें आप बताओगे कि ये उनकी इंपॉर्टेंस है। फिर आप ये बताओगे कि कुछ लोगों के ऊपर हज नहीं है, जब हज नहीं है तो क्यों ऐसा है और वाई दिस इज इम्पोर्टेंट. तो आप ये बताओगे भाई उन लोगों के ऊपर हज वो नहीं है जो कि फिजिकली और फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है, सिर्फ उनके ऊपर है जो फिजिकली और फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है। क्यों? क्योंकि देखो अल्लाह ताला किसी के ऊपर बर्डन नहीं करना चाहते। क्या कहा गया? Hajj is a duty man owe to Allah those who can afford the journey. फिर आप ये बताओगे कि हमारे पास ये है कि अगर हम बात करें, अगर कोई बंदा हज नहीं कर सकता तो वो किसी और को हज करने के लिए क्या कर सकता है, भेज सकता है। इसको हम हज बदल कहते हैं। इसी तरीके से स्पॉन्सर कर सकता है वो। इसी तर, तो क्या होगा, जिसको पैसे की कमी होगी उसका भी हज हो जाएगा। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने क्या है कि अल्लाह ताला की जो सोच है, अल्लाह ताला ने जो एक्शंस करे हैं, जो अल्लाह ताला ने रूल्स बनाए, वो हमें सोच समझ के क्या करें, बनाए। फिर आप ये बताओगे कि हम क्या, अगर कोई बंदा मर गया है तो हमारे पास क्या है कि अगर हम उसकी जगह पे भी हज अगर किसी को करा दें तो उसका भी सवाब उस मुर्दे तक पहुंच सकता है। तो ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसानियां रखी हैं कि यार अगर किसी ने नहीं करा। How does Talbiyah sums up the relationship between the Hajj and God? तो आप ये बताओगे कि यार हम इसके अंदर क्या कर रहे हैं, हम इसके अंदर अल्लाह ताला को कह रहे हैं कि we will obey you, here I am O Allah at your command, here I am and there is no god but Allah and he has no partners and he is the only sovereign. तो हम इसमें ये कह रहे हैं कि अल्लाह आप ही हमारे खुदा हो, अल्लाह हम आपसे ही मांगते हैं, अल्लाह आपके अलावा कोई नहीं है। तो जब हम अल्लाह से मांग रहे हैं, हम अल्लाह ताला को ये शो कर रहे हैं कि वी आर ओबीडियंट सर्वेंट्स। फिर हम अल्लाह ताला के ऑर्डर्स को क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं कि अल्लाह हमारे गुनाह को क्या करना, माफ फरमाना। तो आप ये बताओगे कि हमारे पास क्या है कि जो पिलग्रिम्स हैं, जो हमारे पास ये जो है, ये यहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि हम हर चीज छोड़ देंगे सिर्फ और सिर्फ हमारे खुदा के लिए। तो इस तरीके से अल्लाह ताला से हमारा रिलेशन क्या हो रहा है, बेहतर से बेहतर हो रहा है। फिर how does Hajj encourage a sense of equality, तो आप कम्युनल बेनिफिट्स बता दोगे, सब साथ रह रहे हैं। Explain the main difference between Hajj and Umrah, तो हज और उमरा का डिफरेंस बता दोगे। फिर आप ये बताओगे explain the significance of the Prophet Abraham in the, Abraham मतलब इब्राहिम, तो हज़रत इब्राहिम की इंपॉर्टेंस बता दोगे कि हज़रत इब्राहिम की क्या इंपॉर्टेंस थी। आप ये बताओगे उनकी पूरी फैमिली की थी कि हज़रत इब्राहिम ने ही वो होली काबा रेनोवेट करा था, उसकी जब वो आ, बनाया था। उसके बाद आप बताओगे हज़रत हाजरा जो थी वो सफ़ा और मरवा के बीच में भागी थी, तो हम उनको देख के ही ये सही क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। हज़रत इब्राहिम अपने बेटे को तैयार करने के लिए क्या थे, वो उनको स्टोन्स मारते हैं, शैतान को स्टोन्स मारते हैं कि नहीं मैं अपने बेटे को ज़िबा कर दूंगा, तो उसके लिए ही हम रामी परफॉर्म करते हैं। फिर आप ये बताओगे कि उन्होंने सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार था अपने बेटे, जिसके अंदर फिर शीप आ गया था, लेकिन और हम क्या बताते हैं कि हम उन्हीं को देखकर क्या कर रहे हैं, सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो ये उनकी इंपॉर्टेंस है और ये हमारे पास चार मार्क का क्या आता है, सवाल आता है। तो।